और सिचुएशन डिस्कस करते हैं। इसमें सिचुएशन आप ढंग से देखो, इसमें दो पुलीज हैं, एक पुली ये है, एक पुली ये है, और एक स्ट्रिंग ये ब्लॉक बी से कनेक्ट होती है इस पुली के ऊपर से आती हुई, और एक रिंग से कनेक्टेड है, और इस रिंग से एक और स्ट्रिंग कनेक्ट है, वो दूसरी पुली के ऊपर से आती हुई ब्लॉक ए से कनेक्ट है, ठीक। अब अगर ये ब्लॉक मान लिए बी वाला, ये जो ब्लॉक है we one की स्पीड से ये इस तरफ मूव कर रहा है, तो डेफिनेटली रिंग ही आगे की तरफ मूव कर रही होगी, और ये वाला जो ब्लॉक है वो ऊपर की तरफ मूव कर रहा होगा कितनी स्पीड से, we to की स्पीड से। आपको we one और we to में कंस्ट्रेंट रिलेशनशिप फाइंड करनी है, ठीक है। तो अब इसमें दो स्ट्रिंग है, ढंग से समझना है, एक स्ट्रिंग नहीं है, इसमें दो स्ट्रिंग है। एक स्ट्रिंग ये ब्लॉक बी से कनेक्ट होती है, रिंग से कनेक्ट है, रिंग के अंदर से ये स्ट्रिंग नहीं जा रही है, रिंग में कनेक्टेड है, ठीक है, रिंग से ये अटैच्ड है, ठीक। और दूसरी स्ट्रिंग यहाँ से पास करती हुई और इस ब्लॉक ए से कनेक्टेड है, ठीक है, दो स्ट्रिंग है ये, ठीक है। तो कुछ नेमिंग करते हैं, मान लिया ये लेंथ आपकी एल वन है और ये वाली जो लेंथ है वो एल टू है, ठीक। इनको एल थ्री और एल फोर इसलिए नहीं बोलेंगे क्योंकि जब रिंग आगे की तरफ मूव कर रही है तो इस डिस्टेंस को एक्स बोल सकते हैं हम। अगर मैं यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ करूँ इस पर तो ये जो डिस्टेंस है इसको बोल देते हैं एक्स, ठीक। और इसी तरह से अगर यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ करें, इस लाइन को अगर हम आगे एक्सटेंड करें तो ये जो डिस्टेंस है इसको बोल देते हैं वाई, ये जो हाइट है इसको बोल देते हैं एच वन जो कि कांस्टेंट होगी, और ये जो हाइट है इसको बोल देते हैं एच टू, ठीक। और रिंग की जो वेलोसिटी है इसको कुछ नाम दे देते हैं अपनी तरफ से, इसको कह देते हैं we not, कि रिंग जो है वो we not की वेलोसिटी से आगे की तरफ मूव कर रही है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, आपके पास दो स्ट्रिंग है, एक स्ट्रिंग ये ब्लॉक बी से कनेक्ट करती हुई रिंग में कनेक्ट है और एक स्ट्रिंग इस रिंग से कनेक्ट होती हुई इस ब्लॉक ए में कनेक्टेड है, ठीक है। तो इस स्ट्रिंग के लिए कंस्ट्रेंट रिलेशनशिप अलग फाइंड करेंगे और इस दूसरी स्ट्रिंग के लिए कंस्ट्रेंट रिलेशनशिप अलग फाइंड करेंगे, ठीक है। तो पहले ब्लॉक बी से जो स्ट्रिंग कनेक्ट है उसके लिए कंस्ट्रेंट रिलेशनशिप फाइंड करते हैं, ठीक है। तो उसकी टोटल लेंथ कितनी है, तो टोटल लेंथ है एल वन प्लस ये लेंथ, और ये लेंथ कितनी होगी, तो ये लेंथ होगी under root of x square plus h one square. तो क्या रिलेशनशिप लिखी जाएगी, वो लिखी जाएगी L one plus under root of x square plus h one square, और ये क्या है, ये कांस्टेंट होगा, ठीक। तो इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो एल वन का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा d L one by d t, time के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं, और इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा आपका, आप खुद से करोगे सारी चीज़ें तो ये आ जाएगा x upon under root x square plus h one square into d x by d t, और इसका डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा आपका जीरो के बराबर, ठीक। इसके पैरेलल में दूसरी स्ट्रिंग का के लिए भी रिलेशनशिप फाइंड कर लेते हैं। तो दूसरी स्ट्रिंग की टोटल लेंथ कितनी है, तो ये लेंथ है आपकी एल टू, और ये लेंथ कितनी होगी, ये वाली लेंथ, तो ये लेंथ होगी under root of h two square plus y square. तो L two plus under root of h two square plus y square is equal to some constant. इसको भी डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, तो d L two by d t plus y over under root of h two square plus y square into d y by d t. Y variable है, एच टू और एच वन तो कांस्टेंट है, और कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या होगा, जीरो। ठीक, अब जरा वैल्यूज पुट करते हैं। D L one by d t क्या है, ये एल वन, इस एल वन को ये we one जो वेलोसिटी है वो इंक्रीज कर रही है, तो एल वन किस रेट से इंक्रीज हो रहा है, तो वो we one के रेट से इंक्रीज हो रहा है, तो d L one by d t आपका हो जाएगा प्लस we one. ठीक, अब जरा ये देखो ये क्या है, ये जो फैक्टर लिखा हुआ है ये क्या है, ये x upon under root of x square plus h one square. तो इस ट्रायंगल में अगर आप देखोगे तो x upon under root of x square plus h one square, तो ये बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो ये होगा कॉस थीटा, यानी ये हो जाएगा कॉस थर्टी सेवन, तो ये आपका आ गया cos thirty seven degree into d x by d t क्या है, तो आप x को देखो तो इस रिंग की जो वेलोसिटी है we not इस तरफ है, तो we not की वजह से x decrease हो रहा होगा, तो d x by d t होगा माइनस we not, क्योंकि we not जो है उस we not के रेट से x क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, तो d x by d t आपका हो जाएगा minus v naught is equal to zero. तो ये रिलेशनशिप आ गई we one और we not में। ठीक, अब जरा दूसरी तरफ देखते हैं, दूसरी स्ट्रिंग के लिए d L two by d t, तो एल टू ये लेंथ है और we to की स्पीड से ये रेट, ये लेंथ जो है वो कम हो रही है, we to के रेट से ये लेंथ क्या हो रही है, कम हो रही है, तो d L two by d t हो जाएगा माइनस we to. फिर जरा ये जो फैक्टर है जरा इसको देखते हैं ये क्या है, तो ये है y upon under root of y square plus h two square, तो ये बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज है, तो कॉस फिफ्टी थ्री है ये, into d y by d t क्या है। अब जरा y को अगर आप देखो तो इस we not के रेट से y क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है, रिंग इस तरफ मूव करेगी तो रिंग इस तरफ मूव करेगी तो y की लेंथ क्या करेगी, इंक्रीज करेगी, तो y किस रेट से इंक्रीज हो रहा होगा, we not के रेट से, तो d y by d t हो जाएगा plus v naught is equal to हो जाएगा जीरो। तो दो स्ट्रिंग हैं, दो रिलेशनशिप फाइंड किए हमने, एक we one और we not में रिलेशनशिप है, एक we to और we not में रिलेशनशिप है। अगर हम दोनों रिलेशनशिप से हम we one और we to के बीच में क्या रिलेशनशिप होगी वो फाइंड कर सकते हैं। तो we one आपका आ रहा है v naught cos thirty seven degree, और इधर से जो we to आ रहा है वो आपका आ रहा है v naught cos fifty three degree. तो v two upon v one, v two upon v one कितना आ जाएगा, तो v two upon v one आ जाएगा आपका cos fifty three upon cos thirty seven degree. V naught v naught क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। ये third fifty three thirty seven का ट्रायंगल आपको पता होता है, ये थ्री है, ये फाइव है, ये फोर है, ये एंगल फिफ्टी थ्री होता है, फाइव और थ्री के बीच का एंगल फिफ्टी थ्री होता है, और बचा हुआ एंगल क्या होता है, थर्टी सेवन होता है। तो कॉस फिफ्टी थ्री कितना होगा, कॉस फिफ्टी थ्री होगा थ्री अपॉन फाइव, और कॉस थर्टी सेवन होगा four upon five, five से फाइव कैंसिल आउट हो जाएगा, तो V two upon V one जो है वो आपका थ्री अपॉन फोर के बराबर आ रहा है, ठीक है। तो we to और we one में आपको रिलेशनशिप मिल गई है, three V two upon V one is equal to three by four, clear. तो इस तरह का कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप इस तरह से कर सकते हो। टोटल लेंथ जो स्ट्रिंग जो टोटल स्ट्रिंग की लेंथ है वो लिखो और इक्वल टू क्या कर दो उसको कांस्टेंट, फिर उसको डिफ्रेंशिएट करो और फिर देखो स्ट्रिंग की लेंथ का कौन सा पार्ट किस रेट से बढ़ रहा है या कम हो रहा है। अगर किसी रेट से बढ़ रहा है तो उसका डेरिवेटिव पॉजिटिव में लिखा जाएगा, किसी रेट से अगर कम हो रहा है तो उसका डेरिवेटिव नेगेटिव में लिखा जाएगा। क्लियर।